जय माँ इंद्राक्षी, जय अम्बे। Shri Indrakshi Dhaam में दर्शकों आप सभी का हम हार्दिक स्वागत करते हैं। आइए इस विशेष अंक में हम बात करते हैं कि कन्या राशि के जातक जून के महीने में क्या विशेष उपाय करें। इस अंक में जो हम उपाय बता रहे हैं वो किस किस को करना है वो जान लें। जिनकी जन्म से कन्या राशि है वो उपाय करें, जिनका पुकारते नाम से कन्या राशि बनती है वो करें, और जिनका कन्या लग्न है वो ये उपाय करें। हमें अपनी राशि के उपाय प्रतिदिन करने की आवश्यकता नहीं होती है, क्योंकि ग्रह की चाल जो होती है वो रोज नहीं बदलती है। हाँ, संध्या, वंदन, नमन, इष्ट देव की पूजा प्रार्थना हम प्रतिदिन करते रहें, लेकिन जहाँ तक अपनी राशि और ग्रहों का सवाल है उसके लिए हम साप्ताहिक रूप में ही उपाय कर लिया करें तो बहुत रहता है। आइए इस महीने देखते हैं पहले ग्रहों की चाल किस प्रकार से बदल रही है वो देख लें। सूर्य 15 जून से मिथुन में चले जाएंगे, मंगल 27 जून से मेष राशि में पदार्पण करेंगे, बुध आपकी राशि के स्वामी पूरा महीना वृषभ में ही रहेंगे। बृहस्पति का इस महीने कोई राशि परिवर्तन नहीं है। शुक्र 18 जून से वृषभ राशि में चले जाएंगे। शनि, राहु और केतु ये जिन राशियों में हैं वहीं रहेंगे, कोई राशि परिवर्तन नहीं है। अब देखिएगा, इसलिए जब ग्रह बार-बार नहीं बदल रहे हैं तो हमें बार-बार उपायों की भी आवश्यकता नहीं होती है। हम साप्ताहिक उपाय करें तो हमें विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। आपकी जो राशि है वो बहुत विशाल राशि है, है ना। जो राशि है कन्या है, मामूली राशि नहीं है। अब आप आइए हम कन्या राशि के बारे में थोड़ा सा बताते हैं। आपकी राशि कन्या एक बड़ी राशि है, विशाल राशि है और विशाल हृदय के गंभीर सोच, गंभीर चिंतन आपके मन में रहता है। लेकिन कई बार आंखों के आंसू भी नहीं सूख पाते हैं। कई बार अपनों से ही ऐसा दर्द मिलता है कि जो आप किसी से कह भी नहीं सकते हैं। बहुत सारी वैसी बातें हैं जो आपके बारे में कही जा सकती हैं, लेकिन यह अवसर है केवल उपाय बताने का, ठीक है। और उपायों की जब बात करते हैं तो वो भी मैं आपको बताऊंगा। एक चीज़ और ध्यान रखें कि हर महीने कुछ ऐसी तारीखें आती हैं जिन तारीखों में कन्या राशि के जातकों को सावधान रहना चाहिए। वो तारीखें नोट कर लें आप। 6 जून, 7 जून, 15 जून, 16 जून, 23 जून, 24 जून और 25 जून। इस महीने कोई पुराना विवाद सुलझ सकता है आपका, ठीक है। तारीखें मैंने बता दी, उन तारीखों में थोड़ा सावधान रहें, किसी से बहस न करें। ये महीना कोई निर्णायक फैसला आपके हक में दे सकता है, लेकिन अपनों का सहयोग भी आपको अच्छे से भरपूर इस महीना प्राप्त होना चाहिए। किसी नए विचार के लिए मंथन इस माह हो सकता है। साथ ही रक्त और पेट में कोई गड़बड़ी हो सकती है, उसके लिए थोड़ा सा अपने चिकित्सक से कोई भी ऐसी दिक्कत आपको लगती है तो उसमें आलस्य न करें, राय ले लें। पेट का खास तौर से और रक्त में विकार आने का खास तौर से इस माह आप लोग ध्यान रखें। कल क्या हो भगवान से अच्छा कोई नहीं जानता, इसलिए कल जो होगा वो शुभ होगा, अच्छा होगा। आइए उसे और अच्छा बनाने के लिए हम आपको कुछ अब उपाय बताते हैं। अब सुनिए आपको क्या उपाय करने चाहिए। साबुत मूंग की दाल हम उसको रात को भिगो दें और सुबह सुबह भीगी हुई दाल हम बुधवार के दिन पक्षियों को डालें। और एक बहुत अच्छा उपाय है, यदि आप कर सकें, केले के पत्ते के ऊपर आप तीन या चार बुधवार भोजन करें, क्योंकि आपकी राशि जो कन्या है उसके स्वामी बुध हैं, बुध का रंग हरा होता है। केले के पत्ते के ऊपर दाल भात खाएं, चावल खाएं, कुछ भी खाएं, वो आपकी इच्छा है, लेकिन नॉन वेज नहीं लेना। नॉन वेज तो वैसे खाना ही नहीं चाहिए, बाकी आपकी इच्छा है क्योंकि आप सब समझदार हैं। लेकिन अगर हम उपाय के रूप की बात करते हैं तो बुधवार के दिन केले के पत्ते के ऊपर, वैसे भी केले के पत्ते के ऊपर हमें नॉन वेज का प्रयोग नहीं करना चाहिए, कदापि नहीं करना चाहिए। इसी के साथ साथ हम आसपास किसी सिद्धि विनायक चिंतन जो हमें मुक्त करते हैं चिंताओं से, भगवान श्री गणपति के मंदिर में जाकर के दर्शन करें, धूप दीप उन्हें अर्पण करें और संकट नाशन गणेश स्तोत्र का हम पाठ करें। गणेश जी के 108 नाम, गणेश नामावली या गणेश चालीसा से संबंधित हम कोई भी ऐसी छह पुस्तकें या ग्यारह पुस्तकें छोटी छोटी सी वो हम मंदिर में देवें या किसी ऐसे विशेष साधकों को हम प्रसाद रूपेण वितरित करें। एक उपाय और अंतिम उपाय के रूप में मान लें, आप चाहे ऑफिस में रहते हैं, कहीं भी रहते हैं, एक किसी जार में, जग में, मग में एक हरी इलायची डाल दें और हरी इलायची वाला जल दिन भर सेवन करें। अपनी डेस्क पर, टेबल पर कहीं भी आप रख लें, हरी इलायची डाल करके, और हरी इलायची का जल मनी मन ओम बुधाय नमः बोलते हुए पानी को डालें, गिलास में डालें और उसको पी लिया करें। बाद में हरी इलायची शाम के वक्त चबाते हुए अपने घर जा सकते हैं या घर में ही है तो उसको चबा सकते हैं, कोई हर्ज नहीं है। यानी कि इलायची का जल आपको दो तीन बुधवार पीना चाहिए। इससे आपकी राशि के ऊपर एक दैवीय प्रभाव आएगा, क्योंकि बुध का रंग हरा, रंगों का प्रभाव हमारे जीवन के ऊपर अत्यधिक पड़ता है, आप माने या ना माने। ठीक, आपके पास गणेश रुद्राक्ष है, विद्यार्थी हैं, पहनिए, बहुत अच्छा रहेगा। गौरी शंकर रुद्राक्ष आप किसी भी एज में है, पहनिए, बहुत अच्छा रहेगा। शिव परिवार रुद्राक्ष आपके लिए पहनना बहुत अच्छा रहेगा। गणेश यंत्र या अंबिका यंत्र की साधना करना भी आपके लिए बहुत श्रेयकर रहेगा। आप करके देखें, बुधवार के दिन करते रहिए, आपकी राशि में बल आएगा, आपके जीवन में सौभाग्य की प्राप्ति होगी। जुलाई महीने में हमें क्या विशेष उपाय करने हैं उसके लिए भी सुन करके कर लीजिएगा। और इसी के साथ साथ हमने मेष राशि से लेकर के मीन राशि तक के उपाय बताए हैं, तो वो उपाय भी आपके परिजन, हो सकता है आपके परिवार में किसी की कोई और राशि हो, मित्र मंडल में किसी की कोई और राशि हो, तो वो भी अपनी अपनी राशि के उपाय सुन करके करें, उन्हें विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। आप स्वस्थ रहें, सुखी रहें, इन्हीं शुभकामनाओं के साथ हम अपनी वाणी को विराम देते हैं। जय जय अम्बे।
मैं डॉक्टर अरविंद कुमार सिंह सीतामढ़ी का ही मझौलिया स्टेट से आया हूँ और मेरा अनुभव काफ़ी अच्छा रहा। गायंतम त्रायते इति गायत्री और मननात् इति मंत्र, तो बिल्कुल मंत्रों में अद्भुत शक्ति होती है, सामर्थ्य होता है, आत्मविश्वास जगाता है। और साल भर से मैं जुड़ा हूँ गुरुजी से। पटना में भी मैंने अति किया था और जो बताए गए मार्ग पर चला, काफ़ी मुझे लाभ प्राप्त हुआ है। मैं काफ़ी प्रफुल्लित हूँ।
किसी भी समस्या के समाधान के लिए मिलें प्रसिद्ध हस्तरेखा एवं vastu विशेषज्ञ प्रोफेसर धर्मेंद्र शर्मा जी से। नोट: शिविर में भाग लेने हेतु एवं व्यक्तिगत रूप से मिलने के लिए कॉल करने का समय सुबह 10 बजे से शाम 6 बजे तक। हमारे विभिन्न ज्ञानवर्धक कार्यक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सकें हमारा कार्यक्रम सबसे पहले। और अधिक जानकारी के लिए फेसबुक पेज को लाइक करना ना भूलें।
शांति।